देखे, कॉल्गत्ता हाई कोट ने ओबी से आरक्षणी बलकि मुस्लिम आरक्षण को ले करके, जो अपना फैसला दिया है, वहाँ स्वागत योग्य है, भारत का सम्विधान धर्म के आधार पर आरक्षण की अनुमती नहीं देता। मुस्लिम जातियों को जबरन OBC में घुशेड करके उन्हें ये आरक्षण दिया था। यानि 118 ये जाती हैं, इसका मतलब OBC का हग जवरदस्ती हडप रही थी। और इसी और सम्विधानिक किर्ट्य पर माननी उच्चे नियाल है कोलकता ने टीमसी गौवर्मेंट के फैसले को पलता है और एक जोड़दार तमाचा मारा है ये कार्य और समयधानिक भा और इसको अनुमती नहीं दी जा सकती है। स्वभाई कृप से बाबा साफ भीमरा अमबेटकर नेवी देश के समयधान सभा में इस बात को कहा था बार बार कहा था। आरक्षण भारत के अंदर अनुसुची जाती जन जाती के लिए और मंडल कमिशन के बाद OBC के सामाचिक और आर्थिक पिछड़े पन को ध्यान में रखते भे ये आरक्षण की व्योस्ता की गई थी। लेकिन धर्म के आधार पर आरक्षण की इजाज़त भारत का समिधान कभी नहीं देता। और बाबा साब भिम्राओं बेटकर ने इसके लिए बार बार देश को वाण किया था। धर्म के आधार पर भारत का विभाजन हुआ था। हमें फिर से कोई ऐसी स्थिति नहीं पैदा करनी चाहिए जो इस देश को विभाजन की ओर धके ले। और मुझे लगता है कि ये फैसला एक नजीर बनना चाहिए। ये फैसला जो करनाटक के अंदर कॉंग्रेस की सरकार ने ओबीसी के अधिकार पर इसी प्रकार की सेंदमारी करते हुए मुसलमानों को आरक्षन देने का काम किया है और कॉंग्रेस की सरकार ने आंदर प्रदेश के अंदर भी इस प्रकार की जुस्रारत की थी। इसका जोरदार जवाब दिये जाने के आऊ सकता है और मुझे लगता है कि किसी भी प्रकार के उस कारे को जो अस संवेधानिक हो भारत के विभाजन की आधार सिला रखने वाला हो भारत को कमजोर करने वाला हो उसको कतई श्विकार नहीं क्या जाना चाहिए देश की कीमत पर राजनीती की जो ये नीती चल लई है खासतोर पर कॉंग्रेस और इंडी कट बंदन से जुड़ेवे दलों में जो ये होड लगी है इस होड को पूरी तरह खारीच किया जाना चाहिए और इसको बेनकाब किया जाना चाहिए For more of such videos, do like, share and subscribe to ETNow Swadesh